jail प्रहरी का कोर्स हो, मध्य प्रदेश सब इंस्पेक्टर कोर्स हो और पुलिस का कोर्स हो या पीएससी का कोर्स हो, ये सभी को लेकर के आ चुका है chauhan academy आपके सामने। और अब इस बार एक सीट आपकी होगी पक्की। आप सभी के लिए ये कैसे एक्सेस होगा, कैसे मुमकिन होगा, शॉर्ट में ये सबसे पहले chauhan academy का एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पर जाकर के उसको इंस्टॉल करना है, ओपन करना है, अपनी थोड़ी सी बेसिक जानकारी को भरना है। उसके बाद आप जाएंगे पेड कोर्स में और पेड कोर्स में देखेंगे आपको जो भी कोर्स चाहिए आप उसको बाय कर सकते हैं, चाहे व्यापम का कोर्स हो चाहे पीएससी कोर्स हो। तो एक सीट अगर पक्की करनी है तो chauhan academy के साथ जुड़ना है, क्योंकि मामला इज्जत का है। Thank you. मतलब चर्चा करते हैं थोड़ा सा ज्वाइनिंग लेटर क्या है। ग्रेट टीचर, प्रणाम सर, प्रणाम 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 भैया, ठीक है, यस। तो हम स्टार्ट करते हैं यहीं पर और दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले ज्वाइनिंग लेटर दिखाऊंगा, उसके बाद बताऊंगा कि वन रक्षक की आपकी प्रिपरेशंस को कैसे रखना है। और जो मैं सोच रहा था आखिरकार वन रक्षक में भी वही चीज़ हुआ। बहुत सारे लोग बोले थे कि वो वन रक्षक कार्यपालिक है तो उसमें बैगा सहरिया को नहीं दिया जाएगा, तमाम चीज़ें। तो मैं बोला ना कि डॉक्टर का काम डॉक्टर होता है, वकील का काम वकील होता है। तो मैं जो बोला करूँ उसको थोड़ा सा दिमाग में रखे करा करो, दिमाग को सोचो सोचा करो, ठीक है। सर जी थोड़ा सा वो लगाइए, प्रचार थोड़ा चला दीजिए थोड़ा सा कुछ भी। हाँ मैं <clears throat> क्या ना कि बड़े बदमाश बच्चे हैं कुछ इसमें से, सब बाकी तो अच्छे हैं, कुछ बदमाश हैं। इन्फॉर्मेशन यहाँ से लेंगे और तेल लेंगे कहीं और जाके। अब करिए, हाँ स्टार्ट करिए, उनको पता। ये है आपका ज्वाइनिंग लेटर। ज्वाइनिंग लेटर्स आ चुके हैं, ठीक है। सर आप बहुत कम लाइव आते हैं, बहुत ही धमाकेदार न्यूज़ लेकर आते हैं। क्या है, मेरी आदत जो है वो ऐसी है, थोड़ा अलग ही हट करके। ये ज्वाइनिंग लेटर है फॉरेस्ट गार्ड का, ठीक है। फॉरेस्ट गार्ड का ज्वाइनिंग लेटर क्यों है उसकी भी चर्चा करते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए ये है आपका कार्यालय वन मंडलाधिकारी जो है, वन मंडलाधिकारी सामान्य वन मंडल रायसेन मध्य प्रदेश वन विभाग का है। इस पे भाई को नौकरी मिल गई, बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन भाई। विशेष पिछड़ी आदिम जनजाति प्रवर्ग के वन रक्षक भर्ती परीक्षा 2022-23 में इनको जो है परीक्षण के लिए बुला दिया गया सीधे। और इनको जो अपनी माप जोख सब तमाम चीज़ें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देना इतने बजे, मतलब अभी आपका फॉर्म आपने भरा है, अभी आप एग्जाम का रिजल्ट इंतजार करें, इधर इधर ज्वाइनिंग इनकी हो गई है, ठीक है। इनकी ज्वाइनिंग अनिवार्य है, ठीक है। इनका ज्वाइनिंग लेटर आ चुका है। अब ये चूंकि ये लड़का मेरे ही उमरिया का है, बांधवगढ़ का है ना, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। एग्जाम कब हुआ था? <laughs> अरे अभी तो जिसका तुम फॉर्म भरे उसी का ज्वाइनिंग लेटर है भाई। <laughs> एसटी की सीट है ये, ठीक है।
जब मैं कह रहा था उस दिन तो बहुत फड़फड़ा रहे थे कुछ लोग, कुछ एसटी कम्युनिटी के ही कुछ लोग जो पता नहीं कौन संगठन है, अरे ऐसा नहीं वैसा नहीं। अरे भैया मैं तो चाहता हूँ सभी एसटी कैटेगरी का भला हो, किसी खास एक कैटेगरी का नहीं, ठीक है। ये 2022-23 का ज्वाइनिंग लेटर है अभी लेटेस्ट वाला, ठीक है। तो इनका जो अभिलेख परीक्षण देख लो भाई, तुम लोग अगर फॉर्म भरे हो, एक खास जनजाति वाले को सबका लेटर आ चुका लगभग। तो अभिलेख परीक्षण आपका शारीरिक माप होगा, आपका आपका फिजिकल होगा सत्ताईस तारीख को, सत्ताईस मार्च को है, ठीक है। और पैदल चाल होगी आपकी अट्ठाईस तारीख, मतलब आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे कि आपने दसवीं आठवीं जो भी पास है कि नहीं है, वो चेक किया जाएगा सत्ताईस तारीख को, और अट्ठाईस तारीख को आपका पैदल मार्च है। उसके बाद जो है जब रिक्त सीटें बचेंगी तो फिर बाकी आप लोगों का पेपर होगा, है कि नहीं। कैसा रहा सर? अभी तो फॉरेस्ट एग्जाम, तो ये बिना एग्जाम वाला सिस्टम है ना, आपको पता होना चाहिए कि उसमें अगर देखिएगा अच्छे से, मैंने बोला था बहुत सारे एसटी कैटेगरी के बच्चों को, लड़ो, कानून को कानून से लड़ने का प्रयास किया करो, पर नहीं, तुम लोग लड़ोगे किससे? चलो भोपाल, और कई जन आएंगे भोपाल, चार चार ठो चार ठो लोग भोपाल आकर के सोचते हैं बहुत बड़ा बदलाव कर देंगे। अरे जब बात देख रहे हो कि कानून आपके साथ गलत कर रहा है तो कानून को कानून के साथ करो, ठीक है। और मुझे अच्छे से पता है कि यहाँ पर इसलिए क्योंकि इन्होंने फिक्स नहीं किया, तो अब ये जो ये जो बाकी हैं, बाकी जो एसटी कम्युनिटी कैटेगरी के जो लड़के लड़कियां हैं, वो आप ये समझ लो कि आप लोग कहाँ जा रहे हो, आप लोग आप सीधे जनरल की सीटें फाइट करोगे, तो अब जनरल के बच्चों को तकलीफ होगी अब, क्योंकि उसमें लिख दिया जाएगा कि आपकी सीट बची नहीं है तो आपको जनरल में फाइट किया जाएगा आपका, तो जो जनरल की जो सीट बाकी बची तो उस से आ जाएगी। खैर कोई बात नहीं। हाँ, सराज आम आम आदमी पार्टी कार्यक्रम में दिखे नहीं, क्योंकि मैं उस दिन अपने हाई कोर्ट में था और किसी भी पार्टी के कार्यक्रम, किसी भी मंत्री के कार्यक्रम, किसी भी प्रशासन के कार्यक्रम से ज़्यादा बड़ा कार्यक्रम होता है मेरी duty. And being an advocate this is my first priority कि मैं कोर्ट में रहूं जिस दिन मेरे क्लाइंट के लिए जस्टिस की बात हो। ये मंत्री केजरीवाल साहब, भगवंत मान साहब, कमलनाथ साहब, दिग्विजय सिंह साहब, शिवराज सिंह साहब, आज नहीं तो कल मुझसे खुद मिलने आएंगे, क्यों टेंशन ले रहे हो? मैं उगता हुआ सूरज हूँ और सब ढलते हुए सूरज हैं, और उगते हुए सूरज को सब प्रणाम करते हैं। आज नहीं तो क्या हुआ, बारह तो बजने दो <laughs> है ना, तो टेंशन क्यों लेते हो? इसलिए ज़्यादा अपन भाव नहीं देते मंत्री हो, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, चाहे आम आदमी पार्टी, बीजेपी, कोई भी हो। अपने सबसे इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी काम की है, और एक एडवोकेट होने के नाते सबसे पहले मेरी जिम्मेदारी है अपने क्लाइंट्स के लिए अपना काम करना, उनको हक दिलाना। पार्टी पार्टी चलती रहेंगी यार, कल के लिए जब सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट बन के बैठेंगे, सब आके अपने बैठे रहेंगे ऑफिस में आकर के, दादा हमारा केस केस आ गया, थोड़ा देखिए।
देखते हैं। खैर ये था आप लोगों का। तो ये है आपका एसटी का, सॉरी, आपका फॉरेस्ट गार्ड का, ठीक है। कुछ और क्वेश्चन? दूसरा, मध्य प्रदेश में समथिंग पाँच हज़ार से ज़्यादा पदों पर फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती भी इनको अभी करना है। वो इसलिए करना है क्योंकि ये जब भर जाएंगे पद तो कहीं ना कहीं से क्या करना पड़ेगा, इनको एडजस्ट करना पड़ेगा। बहुत सारे प्रमोशंस के जो पद हैं वो प्रमोशंस के पद जो है भरे जाने हैं। तो जो कई सालों जो प्रमोशन पड़ा हुआ है तो जो लोग वन रक्षक है वन रक्षक से आगे बढ़ेंगे तो पद सारे खाली हो जाएंगे। जब खाली होंगे तो उनके लिए चाहिए चाहिए इसको। कोई और क्वेश्चन तो आप लोग थोड़ा मुझे बता दीजिए। सर अब कितनी बची हैं सीट? अभी तो, अभी तो सीट का देखते हैं ना क्या, अभी तो बेटा ऐसे बता दो, अभी तो ज्वाइनिंग लेटर कल ही रिलीज हुआ मेरे पास, आज आ गया इसलिए मैंने बता दिया सर, ठीक है। कल रिलीज हुआ तो आज मेरे पास पहुंच गया इसलिए मैंने बता दिया, ठीक है। तो अब ये थोड़ा सा दिमाग पर रखने का प्रयास करेंगे आप सभी लोग। अब इस वन रक्षक की भर्ती में <clears throat> दो तीन चीज़ और बता देता हूं कि मैं <coughs> कि इसका जो एक स्पेशल भर्ती है जिसे कहते हैं डीजे, डिप्टी जेलर की भर्ती, क्योंकि वन रक्षक की फॉरेस्ट गार्ड के लिए तो आप लोग तैयारी कर लोगे मुझे पता है, और जेल प्रहरी के लिए भी तैयारी कर लोगे मुझे पता है इसकी तैयारी। लेकिन ये जो है डीजे है, इसमें टोटल पद है शायद तैंतीस उनतीस पद है ना। तो जिनको लगता है कि सर अलग से हमें पढ़ना है तो ये उनके लिए टारगेट बैच में लॉन्च करने वाला हूँ, ठीक, एक दो दिन में लॉन्च हो जाएगा टारगेट बैच, क्योंकि बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, इतना पढ़ना पड़ेगा। समझ लो कि जब हम डीजे बनने के लिए हमें पहले एमपीपीएससी का पीटी देना पड़ता था, पीटी के बाद फिर मेंस देना पड़ता था, उसके बाद इंटरव्यू देना पड़ता, फिर हम शॉर्ट लिस्ट होते थे डीजे के लिए। इस बार तो सीधे सौ नंबर का पेपर है भैया, पेपर अलग से होगा, तो पेपर मोड में हमेशा रहता हूँ, ठीक है। आप देख रहे हो लगातार पर डे लोग आपको दिमाग आपका चाट रहे होंगे पटवारी का एनालिसिस कर करके, मैं नहीं करता, एक दिन कर दिया बस, ठीक है। पर डे आकर के क्या मैं एनालिसिस करता रहूँगा, क्या ही करूँ, फालतू बकवासबाजी क्या बताना, ठीक है। क्योंकि पता है कि जो तैयारी है वो तैयारी है, जिसके जो पेपर में आ चुका आ चुका, दूसरे पेपर में आना है नहीं। तो बस आप लोग अपनी अच्छे से मेहनत करें और तैयारी करते रहें। और मेरी कोशिश है कि एक अच्छे टीचर्स आपके सामने लाना और मैं काम करूँगा करूँगा, ठीक है। तो वो मैं कर।